ऐसे समीकरण को बिना किसी झंझट के कैसे कर सकते हैं, जिसके नीचे x plus y, x minus y जैसे सिचुएशन फंस जाती है। जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं वहां पर भी देखेंगे कि बोट स्ट्रीम वाले चैप्टर में इस तरह की सिचुएशन फंसती है। तो जरा देखिए कैसे करते हैं इस समीकरण को हल। सबसे पहले ये आप बताइए कि अगर ये लिखा है एक बटे दो, तीन बटे दो, इन दोनों को मैंने कहा बराबर करिए, तो कैसे बराबर करेंगे? आप कहेंगे सर नीचे तो दो है, अगर इसमें हम ऊपर तीन का गुणा कर दें तो ये बराबर हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो यानी आपने इसमें ऊपर तीन का गुणा कर दिया तो ये हो गया तीन बटे दो और ये भी हो गया तीन बटे दो, तो ये बराबर हो गया। बस यही करना होता है आपको समीकरण में। समीकरण में आपको किसी एक को बराबर कर लेना होता है। यहाँ पर देखिए x माइनस वाई नीचे लिखा है, यहाँ पर भी नीचे x माइनस वाई लिखा है, यहाँ x प्लस वाई लिखा है और यहाँ भी x प्लस वाई लिखा है। तो जो इच्छा हो आप वो बराबर कर लीजिए। मैं इस वाले को बराबर करता हूँ। अब देखिए यहाँ पर इस वाले को आप छुपा लीजिए, इस वाले को छुपा लीजिए और यहाँ पर देखो ये लिखा है एक बटे एक्स माइनस वाई और यहाँ पर कितना लिखा है, यहाँ पर लिखा है पांच बटे एक्स माइनस वाई। अब बताइए अगर दोनों को बराबर करना है तो क्या करना होगा? तो आप तुरंत कह देंगे सर ऊपर वाले में इसमें पांच से गुणा कर दीजिए तो दोनों बराबर हो जाएंगे। पांच बटे एक्स माइनस वाई ये भी हो जाएगा और पांच बटे एक्स माइनस वाई ये भी हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? यानी इस वाले में हम पांच से गुणा कर दें तो क्या हम सीधे यहाँ पांच से गुणा कर दें? नहीं, ध्यान रखिएगा ये पूरे में गुणा होता है पांच से। इसको देखिए ऐसे समझिए जैसे आपके घर में कुछ मेहमान आते हैं, किसी एक को आपने नाश्ता पानी कराया दूसरे को नहीं कराया तो उसका अपमान होगा। इसी तरह से यहाँ पर भी ये होता है, एक पे गुणा नहीं करना है आपको, इसको पूरे पे ऊपर पांच से गुणा करना है, ठीक है ना, पूरे पे ऊपर पांच से गुणा करना होता है। तो यहाँ पर देखिए पांच का गुणा जब इस पांच में होगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पच्चीस और बटे कितना लिखा है एक्स प्लस वाई, तो ये लिख दिया हमने एक्स प्लस वाई। बात समझ में आई? अब देखो यहाँ पर पांच का गुणा एक में हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस का पांच और बटे एक्स माइनस वाई और बराबर पांच का गुणा इस दो में होगा तो कितना हो जाएगा, पांच दूना दस हो जाएगा, ठीक है। और जो दूसरा समीकरण लिखा है उसको आप ऐसे ही लिख लीजिए, ये लिखा है पंद्रह बटे एक्स प्लस वाई और माइनस पांच बटे एक्स माइनस वाई बराबर लिखा है माइनस का दो। अब देखो यहाँ पर इसको हम घटा लेते हैं, तो देखो यहाँ पर यहाँ प्लस का चिन्ह है, यहाँ माइनस का चिन्ह है, पांच बटे एक्स माइनस वाई यहाँ भी लिखा है, पांच बटे एक्स माइनस वाई यहाँ भी लिखा है। तो देखो अगर मान लो चार लिखा है और चार में से चार घटाओगे तो क्या बचेगा, जीरो ही तो बचेगा। तो जब इसमें से इसको घटा लोगे तो ये कुछ नहीं बचेगा, ये कट जाएगा, जीरो बचेगा। अब देखो इसके पहले कोई चिन्ह नहीं है तो किसका चिन्ह होता है, प्लस का चिन्ह होता है। बस आप इसको ऐसे लिख लो, कैसे, ये लिखा है पच्चीस और बटे एक्स प्लस वाई और यहाँ प्लस का चिन्ह है, प्लस का चिन्ह लगाओ, पंद्रह बटे x प्लस वाई। किसी के पहले जब कोई चिन्ह नहीं होता है तो उसके पहले प्लस का चिन्ह माना जाता है, ठीक है। और बराबर यहाँ देखो दस लिखा है और यह माइनस का दो है, मतलब दस में से क्या करना है, दो घटाना है। तो दस में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा, आठ बचेगा। तो यहाँ लिख लेंगे आठ। देखो यहाँ पर नीचे x प्लस वाई लिखा हुआ है ना, तो इस नीचे के x प्लस वाई को हमने क्या कर लिया, कॉमन कर लिया, यानी इन दोनों में से बाहर निकाल लिया। तो अंदर क्या बचा, अंदर बचा ऊपर पच्चीस और प्लस क्या बचा, पंद्रह बचा, और बराबर कितना है, आठ। अब पच्चीस में से पंद्रह जोड़ लीजिए, पच्चीस में जब हम पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, पाँच पाँच दस दो एक तीन और एक कितना होता है, चार, चालीस आ जाएगा। यहाँ one upon x plus y है बराबर आठ लिखा है। अब देखो यहाँ पर त्रियक गुणा कर लो तो यहाँ एक हो गया और ये क्या होगा, ये नीचे चला आएगा और x प्लस वाई उधर चला जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा चालीस बटे आठ बराबर x प्लस वाई। तो आठ का भाग देख दीजिए, आठ एक कमा आठ आठ पंचालीस, तो x प्लस वाई का मान कितना आया, x प्लस वाई का मान यहाँ से हमको मिल गया पाँच। अब इस x प्लस वाई का मान उठा करके आपकी जो इच्छा हो उस समीकरण में रख दीजिए, जो आसान लगे। चलिए हम इस समीकरण में रख देते हैं क्योंकि ये हमको आसान लग रहा है। ये समीकरण है पांच बटे x plus y plus one upon x minus y बराबर टू। तो इस समीकरण में हम x प्लस वाई का मान जो हमने निकाला है पांच, इसको हम यहाँ पर रख देते हैं। तो जरा देखिए यहाँ पर ये हो जाएगा पांच बटे x प्लस वाई की जगह क्या रख देंगे, पांच, और प्लस का एक बटे x माइनस वाई बराबर कितना हो गया, दो। इस देखिए ये पांच से ये पांच कट गया, एक बार कटा, और ये एक उधर जाएगा तो घट जाएगा, तो one upon x minus y बराबर दो में से एक घटेगा कितना बचेगा, एक बचेगा, ठीक है। तो जब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो x माइनस वाई का मान कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। अब देखो यहाँ से, यहाँ पर x प्लस वाई का मान हमने कितना निकाल लिया था, x प्लस वाई का मान हमने निकाला था पांच, और x माइनस वाई का मान हमने कितना निकाला, x माइनस वाई का मान हमने निकाला एक। अब इससे क्या आप लोग x y का मान नहीं निकाल सकते, साधारण सी समीकरण बन गया, साधारण सी इक्वेशन बन गई। तो देखिए कैसे करेंगे, इसमें y में से ये y घट जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा, जीरो बचेगा, और ये x में से x जुड़ जाएगा तो बताइए कितना होगा, x में से x जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा, और बराबर यहाँ देखिए पांच में से एक जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। तो x का मान कितना आया, x का मान आया छह बटे दो, तो कितना आ गया x का मान, तीन आ गया। X का मान कितना आ गया, तीन आ गया। इस x का मान उठा करके जो इच्छा हो उस समीकरण में रख दीजिए। हमने चलिए यहाँ पर रख दिया, तो x का मान जब हम यहाँ तीन रख देंगे तो तीन माइनस वाई बराबर कितना आ गया, एक, और इस एक को इधर उठा करके लाएंगे तो तीन माइनस एक, और ये y उधर चला जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। तो y का मान यहाँ से कितना आ गया, तीन में एक घटा दो आ गया, तो y का मान कितना आ गया, दो। तो इस तरह से हमारा मान क्या आया, x का मान आया तीन और y का मान आया दो।
ऐसे हम इन समीकरण को हल करते हैं, ठीक है। तो ये तो basic तरीका था, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इन सारी चीज़ों का यूज नहीं करते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हिट एंड ट्रायल का यूज करते हैं, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। उम्मीद करता हूं कि इस तरह की इक्वेशन को सॉल्व करना आप सभी को आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए और बेहतर कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.